स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो कंप्यू camera Tuesday में। आज हम लोग बात करेंगे Timecode के बारे में, तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए Timecode कौन सा समस्या को सुलझा रहा है। तो समस्या क्या है, हमारा Problem क्या है? हमारा Problem ये है कि बहुत सारे प्रोडक्शन में मल्टीपल सोर्सेज का इस्तेमाल होता है, यानी कि इंडिपेंडेंट camera और ऑडियो इक्विपमेंट का इस्तेमाल हो सकता है। जैसे कि एग्जांपल लीजिए, कोई क्रिकेट मैच हो या कोई फुटबॉल मैच हो, ये इतना बड़ा फिजिकल होता है, एक camera से आप नहीं कवर कर सकते, तो आप कई सारे camera अलग अलग जगह पर लगाएंगे। ऑडियो के लिए भी आपके पास अलग अलग इक्विपमेंट होगा ये सब के माहौल के हालात में, तो वो सब जगह पर ये इतने सारे चीज़ को कैसे मिक्स करेंगे। तो ये समझिए कि आजकल हम लोग सब चीज़ डिजिटल कर रहे हैं। पहले तो ये और फजीयत वाला होता था, लेकिन आजकल हम लोग डिजिटल करते हैं। तो डिजिटल में हर फाइल जो है, जैसे स्टार्ट और स्टॉप जो है उसका अलग अलग टाइम पे होगा। जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, मेरा camera वहाँ पे है, माइक्रोफोन यहाँ पे है, और मैं camera स्टार्ट किया, उसके बाद microphone start and stop already sync हो गया, लेकिन मुझे ऑडियो वीडियो तो सेम लेवल पर रखना है। तो इसी कारण से ये थोड़ा फजीयत बन जाता है। तो ऑडियो वीडियो सिंक करना जो है एक प्रोसेस है, ये बहुत पहले से चलता आ रहा है। जिस टाइम से हम लोग नेगेटिव फिल्म में शूट करते थे, कैसेट में रिकॉर्डिंग की जाती थी और उसको बाद में सिंक किया जाता था। ये बहुत पहले से करते आ रहे हैं, लेकिन बहुत फजीयत और अ, मतलब एक्सपेंसिव प्रोसेस है। और एक्सपेंसिव ऐसा नहीं कि सिर्फ पैसा लगता है, एक्सपेंसिव इस तौर पे देखिए टाइम लगता है और आपके समय की कीमत है। प्लस अगर आपके पास कोई ढंग का सिस्टम नहीं है तो वो करने के लिए बहुत कंप्यूटेशनली एडवांस कंप्यूटर आपको चाहिए होगा, तभी ये हो पाएगा। और लाइव प्रोडक्शन जो होता है, यानी कि जैसे मान लीजिए कोई न्यूज़ ब्रॉडकास्टिंग एजेंसी चल रही है, उनके पास पोस्ट प्रोडक्शन का ऑप्शन नहीं है, वो सीधे सीधे उनको देना है, वो सीधे सीधे उनके पास नहीं, अच्छा ऑडियो यहाँ से रिकॉर्ड कर लो, वीडियो यहाँ से रिकॉर्ड कर लो, फाइल को एक जगह पे लाओ, फिर सिंक करो, फिर लाइव ब्रॉडकास्ट करो, ऐसा थोड़ी होता है। तो इसी कारण से ये समझना बहुत ज़रूरी होता है कि हमेशा हर किसी के पास वो ऑप्शन नहीं होता कि पोस्ट प्रोडक्शन में सिंक कर सकें। तो क्या किया जाता है, तो सबसे पहला औजार जो आप लोग सुनते होंगे वो होता है Timecode. तो Timecode ये समझिए कि एक घड़ी है, मास्टर घड़ी, जिसमें होता है आवर्स, मिनट, सेकंड और फ्रेम्स। फ्रेम्स आपको पहले से सेट करना होगा कि 60 फ्रेम पर सेकंड के बारे में बात कर रहे हैं, 24 फ्रेम पर सेकंड के बारे में बात कर रहे हैं, वो उसके हिसाब से फ्रेम काउंट करता रहता है। वो बस एक काउंटर है, वो समझिए एक काम कर दे रहा है कि हर इक्विपमेंट में जो एक Timecode के साथ चल रहा है उसमें एक मतलब मार्कर बना दे रहा है और उसके मेटा डेटा में, यानी कि फाइल के साथ जो एक्स्ट्रा डेटा बन रहा है उसमें मेटा डेटा में डाल दे रहा है कि अभी आ, मेरे camera में फ्रेम नंबर 111 चल रहा है, अभी मेरे ऑडियो रिकॉर्डर में फ्रेम नंबर 111 का ऑडियो सेव हो रहा है, ऐसे ऐसे करके दोनों को सिंक कर देता है वो। तो ये समझिए कि मल्टीपल डिवाइसेस को संभालना इससे बहुत आसान हो जाता है कि सब में अगर ये Timecode आ जाए तो फ़र्क नहीं पड़ता कि रिकॉर्डिंग कब स्टार्ट की गई थी, कब बंद की गई थी। जैसे मान लीजिए कि आप चार पांच camera लेते हैं और camera अलग अलग टाइम पे स्टार्ट होता है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो Timecode सबका सेम ही आएगा। ऑडियो डिवाइसेस है, Timecode सबका सेम आएगा। तो यही एक समझिए कि यूनिवर्सल आप उसको लैंग्वेज दे दे रहे कि सब एक लाइन पे चलो, तो सबका घड़ी जो है वो बाहर से उसमें मेटा डेटा इनकोड करता रहता है। इससे फ़ायदा ये होता है कि ये क्लॉक डेटा जो बाहर से आप एक्सटर्नली फीड कर रहे हैं, डिपेंड करता है आप कैसे फीड करते हैं, ब्लूटूथ से फीड कर सकते हैं, हेडफोन जैक से फीड कर सकते हैं, डेडिकेटेड पोर्ट हो सकता है उसका, जैसे कि मतलब आर ई या आ, मतलब रेड सब देखते होंगे तो बहुत सारे पोर्ट्स रहते हैं उसमें, टी सी पोर्ट रहता है, Genlock पिन पोर्ट्स रहते हैं, ये सब वही काम के लिए Timecode को देने के लिए रहता है। या कभी कभी आप ऐसा कर सकते हैं कि camera आपका मास्टर है, camera से निकाल के आप ऑडियो रिकॉर्डर में दे सकते हैं, या उल्टा भी कर सकते हैं कि ऑडियो रिकॉर्डर में आपका Timecode निकल रहा है, उसको आप camera में फीड कर सकते हैं। तो ये आप पे है। तो ये समझिए जितने इक्विपमेंट एक सर्किट में है उस सर्किट में आपका सिर्फ एक घड़ी सब में डेटा डाल रहा है, सब में मेटा डेटा चला जा रहा है। तो इससे हर चीज़ में आ, हम लोग को मदद मिलता है। और थैंकफुली इसका डिमांड इतना बढ़ गया है कि मार्केट में अभी जैसे मान लीजिए नॉर्मल डीएसएलआर ही है, उसमें Timecode का सिस्टम नहीं है, तो आप टेंटिकल सिक्स जैसा इक्विपमेंट खरीद के उसके माइक इनपुट में एक चैनल को आप कर सकते हैं कि उसमें Timecode ज़बरदस्ती का डाल दिया जाए। तो उससे फ़ायदा क्या होता है, हिसाब ये बनता है कि सिंक करना बस राइट क्लिक वाला फंक्शन बन जाता है। मतलब आपके पास पंद्रह, मान लीजिए शादी का ये एक टाइमलाइन बनाना चाह रहे हैं और उसमें मान लीजिए कि चार से पाँच वीडियोग्राफर्स थे और उतने बड़े केसेस में एक camera इसमें था, ड्रोन पे लगा हुआ था, एक camera मतलब एक बंदा था जो क्लोजअप ले रहा था, एक बंदा था टेली मतलब वाइड एंगल से पूरा वाइड कर रहा था। तो ये सबको अगर एक टाइमलाइन पर अगर आप रख लेते हो एडिटिंग बहुत आसान हो जाती है, क्योंकि अच्छा इस समय पर अभी दुल्हन यहाँ से निकली, इस समय पर अभी दूल्हा यहाँ से तैयार हुआ, तो ये सब अगर आप एक टाइमलाइन में आ जाए एडिटिंग बहुत आसान हो जाती है। प्लस ऑडियो जो आप अलग अलग जगह से रिकॉर्ड कर रहे होंगे वो सब भी बहुत आसानी से हो जाता है। तो ये सब करने के लिए Timecode बहुत अच्छा है, सबको एक सिग्नेचर दे देता है और हर फ्रेम में वो इनकोड करते चला जाता है। तो ये समझिए पोस्ट प्रोडक्शन में ये बहुत आराम से आपकी सारी समस्याओं को सुलझा देता है और इसका कोई लिमिट नहीं होता। जैसे कि आप सोचोगे कि तीन camera ये संभाल सकता है, पाँच camera नहीं, आप पे आप पे है, जितना आप camera लगाना चाहें लगाएं, जितना आपको ऑडियो रिकॉर्डर लगाना है लगाएं, वो आप पे है। लेकिन इसका एक साइड इफेक्ट है, ये भले सिग्नेचर दे देता है कि मतलब समझिए एक एड्रेस भेज दे रहा है, Timecode का डेटा भेज रहा है, लेकिन ये डेटा टाइम से मैच नहीं करता है, क्योंकि टाइम जो है अभी भी यानी घड़ी यानी कि एक सेकंड कितना देर होता है ये सबका इंटरनल चल रहा है। यानी कि आपका camera जो है उसके अंदर जो घड़ी है सिलिकॉन क्रिस्टल जो है वो अपना काम कर रहा है, आपका ऑडियो रिकॉर्डर के अंदर जो ऑसिलेटर है वो अपना काम कर रहा है, बाहर में कुछ और है वो अपना काम कर रहा है। तो इसका मतलब होता है कि सबका टाइम जो है ड्रिफ्ट करने लगता है। ड्रिफ्टिंग का मतलब ये होता है कि अगर आप छोटा शूट कर रहे हैं, जैसे कि मूवी आप शूट कर रहे हैं, तो जनरली एक क्लिप जो है, क्लिप आप बेयरली बहुत हुआ तो पाँच से दस मिनट का बनेगा, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन वही मान लीजिए कि अगर आप एक लंबा लाइव इंटरव्यू शूट कर रहे थे, जो मतलब भले आपको बाद में दिखाना था लेकिन आप इंटरव्यू को बीच में नहीं रोकेंगे ना, तो बहुत लंबा इंटरव्यू जैसे मान लीजिए हो गया कि एक घंटा, कोई भी चीज़ तीस मिनट के ऊपर जाने लगता है तो आपको पता चलने लगेगा कि मामला गड़बड़ हो रहा है। तो आप उसको ऑडियो वीडियो को लाएंगे अपने इसमें क्या बोलते हैं प्रोग्राम में, राइट क्लिक करेंगे, सिंक करेंगे, फिर आप नोटिस करेंगे एक मिनट ऑडियो मेरा चार पाँच सेकंड पहले ख़त्म हो जा रहा है या ऑडियो दस बारह सेकंड बाद तक चलते रह रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि सेकंड जो था यानी सेकंड कितना मोटा या चौड़ा होता है, मतलब टाइम जो है वो घड़ी जो है एक्यूरेट हंड्रेड परसेंट नहीं होता, इसीलिए एटॉमिक क्लॉक से हम लोग को टाइम को मैनेज करना पड़ता है। नॉर्मल क्लॉक जो रहता है ऑसिलेटर जो आपके घड़ी में है या ये सब camera वो सब इक्विपमेंट में वो उतना एक्यूरेट नहीं होता, फिसलता रहता है और हर घड़ी में फिसलने के कारण आपका लिटरली लंबे रिकॉर्डिंग्स में तुरंत सब अलग अलग हो जाएगा। तो इसी कारण से अगर आपको तीस मिनट के अंदर रहना है कोई टेंशन नहीं, Timecode से आपका काम हो जाएगा। तीस मिनट से ज़्यादा लंबा जा रहे हैं Timecode आपका बैंड बजाने लगेगा, क्योंकि Timecode फोर्स नहीं कर रहा है, सब घड़ी को फोर्स नहीं कर रहा है कि नहीं तुम अब चलो या तब चलो, वो सिर्फ बता दे रहा है तुम्हारा नंबर क्या है। अब उससे बात होता है कि जैसे आप लंबा क्लिप बनाएंगे वो ड्रिफ्ट कर जाता है, तो आपका लिटरली हो सकता है एक दो फ्रेम आपका एक्स्ट्रा बचा रह जाए जिसमें आपका ऑडियो ना हो, या कभी-कभी इतना बुरा हो जाता है, खास करके अगर दो तीन घंटे की अब बात करें तो इतना बुरा हो सकता है कि आपका आखिरी आखिरी में लोग के लिए एक मिनट का आवाज़ थोड़ा मतलब पहले ही खत आ जा रहा है, वो होने लगता है। कारण है कि तुरंत क्यों नहीं दिखता, क्योंकि इंसान के पास ब्रेन में एक सिस्टम बनाया हुआ है, क्योंकि ऑडियो का स्पीड स्लो होता है, मतलब साउंड वेव धीमे चलता है लाइट स्पीड के कंपेयर में, तो हमारा ब्रेन के पास एक ऑटोमेटिक लैग जोन है कि वो मैनेज कर लेता है, लेकिन अगर पहले आने लग जाए ऑडियो तो ब्रेन बोला भाई ये तो नहीं होना चाहिए रियल लाइफ में। तो इसी कारण से ये time code level one tool माना जाता है कि मतलब कुछ नहीं से कुछ बेटर है। आपको मतलब खूब सारे camera को जोड़ना, आपके पास कोई और औजार नहीं है, Timecode से बेटर कुछ नहीं है। Timecode आपका बहुत सारे इक्विपमेंट को जोड़ देता है, लेकिन इसका लिमिट समझना बेहद ज़रूरी है। अगर आप बहुत लंबा कोई इंटरव्यू देख रहे हैं, जैसे कि मतलब तीन घंटा चार घंटा, या कॉन्सर्ट कभी कभी होता है बहुत लंबा जो चल जाता है, तब ये फिसल जाएगा। तब आपका आराम से ऐसा हो सकता है कि मान लीजिए छः घंटे की रिकॉर्डिंग आपने बनाई थी और आप उसका सिंक करने गए, बोले ले तेरी ऑडियो कहीं पर पाँच सेकंड आगे चला रहा है, कहीं पर छः सेकंड पीछे चल रहा है, ये हो जाएगा। इसीलिए समझिए Timecode बेसिक है, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए बम बम, लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए इस पर हाथ नहीं, मतलब ये काफ़ी नहीं है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ मेटा डेटा डाल दे रहा है और मल्टीपल डिवाइस को जोड़, मतलब हर मल्टीपल डिवाइस को एक ही मेटा डेटा दे रहा है जिसका इस्तेमाल करके आपका सॉफ्टवेयर जोड़ दे रहा है कि ये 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 इस टाइम पे हुआ था। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं Timecode का बड़ा भाई यानी कि Genlock का। तो Genlock जो ये है ये सिंक करता है, यही इसका सबसे इंपॉर्टेंट बात है। अभी तक जो हमने बात किया था वो समझिए डेटा दे रहा है कि अब तुम चालू हुए, अब तुम चालू हुए, लेकिन वो फ्रेम कब खींच रहा है वो तो उस पर है ना, camera का घड़ी इंटरनल है। तो जितने भी camera में Genlock का पोर्ट दिया जाता है, जैसे कि पैनासोनिक का मैंने बता किया था कि पैनासोनिक में ये बहुत यूनिक बात है कि इतने दो हज़ार डॉलर के कम के camera में ये Genlock दे रहे थे। तो Genlock पोर्ट का ये मतलब था कि घड़ी जो है अब आप बाईपास कर सकते हैं, अब आप बाहर से घड़ी का सिग्नल दे सकते हैं। तो बोले इससे फ़र्क क्या पड़ता है? थिंक कीजिए, अभी इमेजिन कीजिए कि आपका एक न्यूज़ ब्रॉडकास्टिंग रूम है जहाँ दिन दिन भर काम चलना है, चौबीसों घंटे काम चलना है, तो वहाँ पे कैसे काम चलेगा? तो करेंगे एक घड़ी को लिया जाएगा और उससे सिग्नल सबको दे दिया, उससे सबको ऑडियो रिकॉर्डर को, उससे वीडियो को, जितने camera है पाँच छः camera सब में आ, मतलब केबल का इस्तेमाल करके सबको टाइम डेटा दे दिया जाएगा। उससे क्या होता है, एक भी चीज़ ड्रिफ्ट नहीं करने वाला, क्योंकि वो घड़ी जो है भले ड्रिफ्ट करे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ड्रिफ्ट आपको तब पता चलता है जब दो चीज़ में अलग अलग ड्रिफ्टिंग होगी। मान लीजिए ये समझिए कि आपका ऑडियो थोड़ा आगे चलने लगा या पीछे चलने लगा, तब ना आपको पता चलेगा। अगर सबका सब थोड़ा सा तेज़ या धीमा होने लगा एक घड़ी के चलने के कारण, कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला। ये ऐसा समझिए कि ट्रेन जो चल रही है रोड पर, रोड पर पटरी पर चल रही है, थोड़ा सा स्पीड हो गया, थोड़ा सा धीमा हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन ट्रेन का लेफ्ट साइड ज़्यादा तेज चलने लगा या राइट साइड तेज चलने लगा, तब समझ रहे हैं ट्रेन पटरी से उतर जाएगी। वही होता है जो सिंक नहीं हो पाता। तो जहाँ पे भी ब्रॉडकास्टिंग करनी है या जो भी आप काम कर रहे हैं बहुत सीरियसली ले रहे हैं, आप Genlock का इस्तेमाल करेंगे। टाइम लोड टाइम लॉक जो है अच्छा है, Genlock उसका बहुत बड़ा भाई है।
तो यही समझिए कि ये सिंक करना अलाउ करता है कि ठीक है आप 15 camera लीजिए या 50 camera लीजिए, आप सबको एक घड़ी से चला सकते हैं और सबका सब चीज़ मैच कर जाएगा उस घड़ी से, और वो घड़ी ड्रिफ्ट करेगा या ना ड्रिफ्ट करे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि सबके सब उसी के साथ मतलब एकदम फ्लो में सिंक रहते हैं। इसीलिए सिंकिंग का काम Timecode से नहीं किया जाता है। Timecode सिर्फ अलाइनमेंट करता है। सिंकिंग करना कि नहीं मतलब 2 घंटे 5 मिनट का रिकॉर्डिंग है तो आपका ऑडियो रिकॉर्डर का भी 2 घंटे 5 मिनट का होगा, वीडियो camera का भी 2 घंटा 5 मिनट का होगा, वो Genlock करता है। ये समझना बहुत ज़रूरी है, ये बहुत एडवांस फीचर है। तो इसे ये समझिए कि आप एक मास्टर क्लॉक बनाते हैं जो camera वैमरा के बाहर रहता है। आप ऐसा कर सकते हैं कि एक camera बिहेव करे मास्टर के तौर पे या एक ऑडियो रिकॉर्डर बिहेव करे मास्टर के तौर पे, ये आप पे है, लेकिन जनरली एक मास्टर बनता है और बाकी सारे स्टूडेंट बन जाते हैं। और उसमें इंटरनल क्लॉक को सीधा सीधा इग्नोर कर दिया जाता है। मतलब आप 5 camera लगाएं, 6 camera लगाएं, आप एक ही ब्रांड का camera लगाएं, एक ही तापमान में सब इस्तेमाल करें, तब भी सबका घड़ी अलग अलग फिसलने लगेगा। 5 मिनट में कुछ नहीं होगा, लेकिन लंबा चलने पे सब फिसल जाता है। तो वो सब कारण में इसीलिए सबको एक घड़ी से चलो, नहीं एक ही घड़ी से चलो तुम लोग, तो सब लोग एक साथ फिसलेंगे, एक साथ आगे आएंगे, एक साथ पीछे रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं, सिंक में सब चीज़ रहेगा। तो मास्टर क्लॉक का इस्तेमाल इसीलिए किया जाता है। और हर फ्रेम को ट्रिगर जो है कि मतलब फ्रेम कब कैप्चर करना है वो सिंक हो जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब ये समझिए कि अगर आप थ्री डी camera बनाना चाह रहे हैं तो उसमें आपको लेफ्ट और राइट का जो है सेंसर जो है वो एग्जैक्ट सेम सेकंड में स्टार्ट होगा, यानी कि, अ, सेंसर अगर आप देखते हो तो ऊपर से रीड करना स्टार्ट करता है, वो एग्जैक्टली होगा। Timecode से करेंगे शुरू में एकदम सही सही चलता रहेगा, लेकिन धीरे धीरे ऐसा होने लगेगा। तो इससे फ़र्क पड़ता है कि अगर आपको वो फीड हम आंख में दे देना आपको सिर दुखने लगेगा, क्योंकि आपका लेफ्ट एंड राइट एक साथ सिंक नहीं हो रहा है। तो उस हालात में Genlock का इस्तेमाल करना कंपलसरी हो जाता है। Genlock के लिए तब मतलब समझिए सेंसर का ट्रिगरिंग टाइम एकदम एक साथ ट्रिगर होगा, और ये फ़र्क नहीं पड़ता, 1 घंटा कर रहे हो आप, 2 मिनट कर रहे हो, फ़र्क नहीं पड़ता, वो एकदम प्रिसाइसली करेगा। तो वी आर जैसे केसेस में हो जाए, थ्री डी के केसेस में हो जाए, 360 डिग्री के केसेस में हो जाए, वहाँ पे बिना इसके काम चलने वाला नहीं है। जहाँ पे आपको जैसे मान लीजिए स्टिचिंग करना चाहते हैं, आपका सेंसर है, 5-6 सेंसर है camera का, और वो सबका फुटेज को लेकर आप ये करना चाहते हैं, थ्री, थ्री सिक्सटी डिग्री पैनोरमा बनाना चाहते हैं, वो सब के लिए Genlock करना ज़रूरी हो जाता है। क्या बिना उसके कर सकते हैं? बहुत मेहनत करके, ज़बरदस्ती का करके कर सकते हैं, लेकिन ढंग से जिसमें मतलब फोर के या एट के का या जिसको आप आईमैक्स में दिखा सकें, उसके लिए Genlock कंपलसरी हो जाता है। वी आर के लिए बिना हेडेक वाला एक्सपीरियंस देना चाहते हैं, Genlock कंपलसरी हो जाता है। ये समझना बेहद ज़रूरी है। इंटरनल क्लॉक सबका बाईपास कर दिया जाए, सिर्फ मास्टर का क्लॉक से बाकी सब चलेंगे। और इसे समझिए लाइव ब्रॉडकास्टिंग इसी पे चलती है, इसीलिए आप ब्लैक मैजिक के camera में देखेंगे कि वो लोग हमेशा से टाइम, टाइम सिंक और ये मतलब Genlock को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं, क्योंकि ब्लैक मैजिक जो है न्यूज़ इंडस्ट्री की दुनिया से है, और वहाँ पे सारे इक्विपमेंट में ये होता है, सारे इक्विपमेंट में ऑप्शन रहते हैं, और सब में ऐसा रहता है कि अगर ये फेल हो गया तो दूसरा Timecode यहाँ से ले लेंगे। तो वो समझना बेहद ज़रूरी होता है। Genlock जो है सबका घड़ी को बंद करके एक घड़ी से सबको चलाया जाता है, बाहर से आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये फंक्शन बहुत महंगे कैमरे में आते हैं, लेकिन एक्चुअली सारा सिनेमा camera, सारा ब्रॉडकास्ट camera सिर्फ सस्ते एंड में नहीं आते, लेकिन महंगे एंड में तो ये कंपलसरी है। तो चाहे वो आपका आरी हो, चाहे वो आपका रेड हो, चाहे वो आपका पैनासोनिक हो, चाहे वो आपका सोनी हो, सिनेमा लाइन में, प्रोफेशनल लाइन में सब में Genlock देते हैं। बहुत सस्ते वाले में नहीं देते। एग्जाम्पल के तौर पर सोनी का एफ एक्स सिक्स जो है उसमें नहीं है। तो यह समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है। Live broadcasting, 360 degree, V R, three D, ये सब के लिए कंपलसरी हो जाता है। इसीलिए ये बोल रहे थे कि पैनासोनिक वाला इन्होंने एक बहुत भयानक चाणक्य नीति खेला, क्योंकि Timecode आप हर camera में ऑलमोस्ट आ सकते हैं जिसमें माइक इनपुट है, लेकिन Genlock जो है वो उसके लिए अलग से सर्किट वायरिंग करनी पड़ती है ताकि शटर को ट्रिगर करने का फंक्शन Genlock के पास पहुँच जाए, ना कि उसका इंटरनल रिकॉर्डिंग एल्गोरिदम काम करे। तो ये बहुत बड़ी बात है। वही समझिए, Timecode सबको एक दे दे रहा है और आपको वीडियो शूटिंग बहुत लंबा नहीं हो रहा है, कोई टेंशन नहीं है, आराम से काम हो जाएगा। लेकिन आपका लंबा रिकॉर्डिंग करना है, थ्री डी करना है, थ्री सिक्सटी डिग्री करना है, वी आर करना है, ये सब केसेस में आपको शांति से Genlock चाहिए। बिना Genlock के आप ट्राई किए बहुत बैंड बजने वाली है आपकी। तो अब बात करते हैं लो बजट के लिए Options क्या हैं या मिड बजट के लिए Options क्या हैं। तो सिंपल है बताया, Timecode 99% केसेस में लोगों का काम कर सकता है जब तक बहुत लंबा लंबा रिकॉर्डिंग नहीं कर रहे हैं। तो Timecode तो आपका समझिए आधा से ज़्यादा समस्या सुलझा देगा। बस बात यह रहता है कि Timecode आपको हर जगह लगाएंगे तो लगाएंगे कैसे, तो उसका सबसे सिंपल ऑप्शन है कि आपको जैसे बताया टेंटिकल सिंक बहुत पॉपुलर हो गया है, क्योंकि टेंटिकल सिंक सबसे सस्ता ऑप्शन है। इससे महंगे महंगे भी ऑप्शन आते हैं जो कि इससे बेटर भी होते हैं, बस बात ये होता है कि दाम बहुत बढ़ जाता है, मतलब कि आपका camera सस्ता लगने लगेगा। तो टेंटिकल सिंक ये करता है, ब्लूटूथ का इस्तेमाल करके वो टाइम सिंक करता है और ये समझिए आपका ऑडियो चैनल में लेफ्ट चैनल को या राइट चैनल को डिपेंड करता है आपको किसमें है, आप उसमें दे सकते हैं। और इसका इस्तेमाल करके डाविंची रिजॉल्व जो है आपका डेटा रीड कर सकता है और डायरेक्ट आपका बहुत मल्टीपल camera को सिंक कर सकता है। इसके बड़े-बड़े भाई ऐसे आते हैं जिसमें मतलब, अ, Timecode सीरियसली जहाँ लिया जाता है, जो मूवी में इस्तेमाल होता है, उसमें जो क्रिस्टल्स रहते हैं वो वोल्टेज कॉम्पनसेटेड और टेम्परेचर लॉक्ड रहते हैं, यानी कि उसका तापमान को भी सेट रखा जाता है और उसमें जो वोल्टेज जा रहा है वो भी सेट किया जाता है। उससे गारंटी रहती है कि ड्रिफ्ट जो है बहुत कम रहेगा। तो वो सब में जो प्रोफेशनल इक्विपमेंट आता है उसमें गारंटी दी जाती है अगर आप 24 घंटा चलाए कंटिन्यूअसली तो एक फ्रेम जो है आगे पीछे होगा, उससे ज़्यादा नहीं होने वाला। तो वो सब केसेस में उस पर काम किया जाता है। अब उसके बाद भी ये रहता है कि वो आप मान के चल रहे हो लेकिन उसमें भी ड्रिफ्ट होगा, तो मैं क्योंकि आप खुद ही बता रहे हो कि एक फ्रेम ड्रिफ्ट करे, हाँ नो, ये टेंटिकल सिंक जैसे मान लीजिए 6-7 फ्रेम ड्रिफ्ट कर जाएगा, एक फ्रेम उसके कंपेयर में बहुत अच्छा है। तो हिसाब ये रहता है कि ऐसा 4-5 इक्विपमेंट लगाएंगे और ये सब एक वायरलेस फ्रीक्वेंसी पे चलेगा और सब एक दूसरे से बात करता रहेगा, अपने आप को अपडेट करता रहेगा, ताकि कुछ भी हो जाने पे ड्रिफ्टिंग बहुत कम रहे, ताकि मतलब कुछ भी हो आपको कोई दिक्कत नहीं है, Genlock आप सब चीज़ रह रहा है, टाइम सिंक्ड है, कोई टेंशन नहीं है। तो ये समझिए ऑप्शन थैंकफुली आप सस्ते में कर सकते हैं। और Genlock जो है कुछ कुछ वर्क के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सपने देख रहे हैं कि हम 360 बनाना चाहते हैं, सपने में देख रहे हैं आप वी आर बनाना चाह रहे हैं, थ्री डी सब करना चाह रहे हैं, तब तो ज़रूर सोच के लीजिए, तब आप camera में खोज के लीजिए कि Genlock है कि नहीं, क्योंकि अगर आपको उस सब ज़रूरत नहीं है, Genlock के बिना आपका काम आराम से हो जाएगा। और आजकल जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ते जा रहा है, लोग, अ, मतलब जो इक्विपमेंट्स हैं उस इक्विपमेंट के अंदर जो क्लॉक डाले जा रहे हैं वो बेटर हो रहा है। पहले बहुत ख़राब आता था, मतलब पहले के केसेस में लोगों को दिखाता था कि 8-9 मिनट आगे पीछे तक हो जाता था दो दो घंटे रिकॉर्डिंग में, बहुत ख़राब था। इसीलिए अब आप देखेंगे कि जूम के जो नए नए ऑडियो रिकॉर्डर्स में बार बोला है, temperature you know temperature stabilised oscillator है, ताकि उसका टाइम ना फिसले, तो उससे आप डेटा निकाल के डायरेक्ट आप camera में डाल सकते हैं ताकि भैया तुम नहीं फिसलो।
तो समझिए बहुत केसेस में Timecode से आपका काम चलेगा, Genlock एकदम भरपुष्ट काम चलेगा। और ब्रॉडकास्ट अगर आप करने का सोच रहे हैं तो, तो बिना Genlock के काम चलना ही नहीं है। लाइव ब्रॉडकास्टिंग भी आप करना चाहते हैं, खूब सारा camera इक्विपमेंट के साथ करना चाहते हैं, Genlock से आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। नहीं करेंगे तो नोटिस करेंगे एक मिनट मेरा लाइव स्ट्रीम जो चल रहा था वो पहला एक घंटा तो बड़ा बढ़िया चल रहा था, लेकिन उसके बाद देखते देखते लोगों का lip sync out of sync होने लगा है। वही इसीलिए Genlock लेना बहुत ऑप्शन इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर आप लाइव स्ट्रीम लंबा कर रहे हैं या 360 वीआर ये सब करना चाहते हैं। 99.99 केसेस में आपको उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन ज़रूरत पड़ेगी तो प्लीज़ ध्यान दें आपके camera में और Genlock है कि नहीं, और Genlock बहुत एक्सपेंसिव फंक्शन है। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन Timecode और Genlock के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने को मिला हो, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दें, दोस्तों शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उसमें मुझे पता चलेगा कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।